Welcome back friend, स्वागत है मेरे चैनल में। सो, आज हम देखने वाले हैं Bhaske biology part 14। तो इससे पहले मैंने टोटल 14 13 पार्ट यूट्यूब के ऊपर अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो मेरी प्लेलिस्ट में जाकर उसे आप देख सकते हैं। प्लस अगर आपको क्वेश्चन करने हैं, क्योंकि हमें मालूम है कि इतना भी हम पढ़ाई कर ले, अगर हमारा रिवीजन नहीं होगा तो ये मेरे हमारे लिए ड्रॉबैक साबित होगा। तो इसी के लिए मैंने क्वेश्चन सीरीज स्टार्ट की है एंड उसके टोटल फाइव पार्ट्स मैंने अपलोड कर दिए हैं विद their explanation. आप अगर आपको biology के क्वेश्चंस करने हैं तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाकर आप उसे देख सकते हैं। ठीक है, तो पिछले लेक्चर सीरीज में हमने रिसेंटली क्या शुरू किया था, एक सेल के सीरीज शुरू किया था, उसमें हमने डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनल्स के बारे में पढ़ा था। तो इस लेक्चर सीरीज में हम क्या पढ़ेंगे कि उसी लेक्चर सीरीज का जो सेल के ऑर्गेनल्स है, जैसे plastids क्या होते हैं, chloroplast क्या होता है, Lysosomes क्या होते हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे। So let us start. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ फ्रेंड्स, अगर मेरा कंटेंट आपको पसंद आता है एंड आप चाहते हो कि मैं ऐसे कंटेंट आपके लिए लेके लाऊं एंड आपके लिए क्वेश्चंस लेके लाऊं, तो प्लीज़ मेरे आ, मेरा जो चैनल है उसे सब्सक्राइब करें, लाइक बटन दबाएँ एंड शेयर करें, क्योंकि अगर आप ये शेयर करते हो, सब्सक्राइब करते हो, ये मेरे लिए बहुत पॉजिटिव चीज़ होगी एंड मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही चीज़ें लाते रहूँगा। So let us start. तो हमारा इस लेक्चर सीरीज का जो फर्स्ट पॉइंट है प्लास्टिड। अब हम पढ़ेंगे ये जो प्लास्टिड होता है वो क्या होता है। भाई साहब, ये प्लास्टिड जो होते हैं एक क्या होते हैं, प्लास्टिड जो होते हैं एक ऑर्गेनल होता है सेल का, जो कैसा होता है, डबल लेयर्ड ऑर्गेनल होता है। ओके, तो इसमें जो क्या होता है, डीएनए पाया जाता है। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कौन-कौन से ऑर्गेनल्स में डीएनए पाया जाता है। तो पिछले लेक्चर सीरीज में मैंने डिस्कस किया था कि तीन ऑर्गेनल है, कौन-कौन से, एक तो हमारा न्यूक्लियस, दूसरा है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया एंड थर्ड है हमारा chloroplast. ये जो तीन ऑर्गेनल है उसमें डीएनए पाया जाता है। अब ये जो chloroplast है वो क्या है, प्लास्टिड है, तो इसका मतलब प्लास्टिड में डीएनए पाया जाता है। फर्स्ट पॉइंट हो गया। सेकंड है found only in algae, plant cell and certain protist. मतलब ये अलगी में मिलते हैं, प्लांट सेल में मिलते हैं एंड प्रोटिस्ट में मिलते हैं। इसका मतलब ये एनिमल सेल में नहीं पाए जाते। अब सर ये प्रोटिस्ट क्या होते हैं वो थोड़ा समझाइए। अब प्रोटिस्ट क्या होते हैं, ये होते हैं unicellular, uni means single cellular eukaryotic. क्या होते हैं, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक सेल होते हैं। अब सर यूकैरियोटिक मीन्स क्या होता है, यूकैरियोटिक दस सेल होते हैं जो जिसका न्यूक्लियस जो होता है वेल डेवलप होता है एंड न्यूक्लियोप्लाज्म एंड साइटोप्लाज्म ये सेपरेटेड होते हैं। मतलब न्यूक्लियस को एक सपोज ये सेल है, सेल के अंदर ये न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस का जो बाहर है ये लेयर होता है उससे, ठीक है ना, न्यूक्लियर वॉल होता है, उसे बोला जाता है यूकैरियोटिक सेल। तो इस ये किस में पाए जाते हैं, अलगी में, प्लांट में एंड प्रोटिस्ट में पाए जाते हैं। थर्ड पॉइंट है हमारा, अब तीन टाइप के प्लास्टिड होते हैं। पहला तो है एक leucoplast, दूसरा है chloroplast एंड chromoplast. अब हम एक एक पढ़ेंगे।
सिंपली leucoplast मीन्स क्या होता है, जिसको कलर नहीं होता है, कलरलेस होते हैं, ठीक है। Leucoplast मीन्स जिसको कलर नहीं होते हैं। सेकंड है chromoplast और कलर्ड प्लास्टिड। ये कैसे होते हैं, कलर्ड प्लास्टिड होते हैं, लेकिन ये कलर कौन सा होता है, ये orange, yellow, orange and red colour होता है, इसमें ग्रीन कलर इंक्लूड नहीं है, ठीक है। तो इसमें कलर होता है yellow, orange and red. And हमारा जो chloroplast है ये होता है ग्रीन कलर का। क्यों? क्योंकि इसमें पाया जाता है एक पिगमेंट जिसका नाम है क्लोरोफिल। अब ये जो chloroplast होता है ना, ओके, तो कलर्ड पार्ट है, तो ये chloroplast जो होता है कहाँ कहाँ पाया जाता है, ये फ्लावर्स में पाया जाता है एंड फ्रूट्स में पाया जाता है मेनली, ठीक है। तो इसीलिए फ्लावर एंड फ्रूट्स को कलर आता है। एंड ये जो chloroplast होता है हमारा, ये मैक्सिमम लीफ में पाया जाता है, क्योंकि लीफ, क्योंकि chloroplast में ग्रीन कलर का पिगमेंट होता है जिसे बोला जाता है क्लोरोफिल। एंड इसी क्लोरोफिल के कारण ही हम जो प्लांट्स होते हैं वो फोटोसिंथेसिस करते हैं एंड उसी की वजह से प्लांट में फूड सिंथेसिस होता है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि ये जो chloroplast होता है वो एक्चुअली दिखता कैसा। तो ये है हमारा chloroplast एंड ये कैसा ऑर्गेनल होता है, डबल लेयर ऑर्गेनल होता है, ठीक है। तो इसी के अंदर क्या पाया जाता है, डीएनए पाया जाता है। क्या पाया जाता है, डीएनए, ठीक है। तो तीन ऑर्गेनल ऐसे हैं जिसके अंदर डीएनए पाया जाता है, तो chloroplast के अंदर भी डीएनए पाया जाता है। और एक बात बताने वाली चीज वो है कि इसके अंदर एक जेली लाइक मटेरियल होता है, लिक्विड होता है, उस जेली लाइक लिक्विड को बोला जाता है स्ट्रोमा, ठीक है। एंड ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है, जो कॉइन लाइक स्ट्रक्चर है, अगर हम एक स्ट्रक्चर की बात करें, ठीक है, तो उसे बोला जाता है थैलाकॉइड। एंड अगर उसका बंच बना दिया जाए, ठीक है, तो उसे बोला जाता है ग्रैनम। तो आपको याद क्या रखना है, ये एक डबल लेयर ऑर्गेनल है जिसमें डीएनए पाया जाता है, जिसके अंदर क्लोरोफिल नाम का एक पिगमेंट होता है जिसका कलर ग्रीन होता है। जो लिक्विड है उसे बोला जाता है स्ट्रोमा। सिंगल लेयर एक कॉइन स्ट्रक्चर होता है उसे बोला जाता है थैलाकॉइड। एंड अगर उसी का बंच बना दिया जाए तो उसे बोला जाता है ग्रैनम। तो ये बात थी हमारे chloroplast या मोटा मोटा तौर पर कहा जाए तो प्लास्टिड, ठीक है। अब हम मूव करते हैं हमारा नेक्स्ट जो ऑर्गेनल्स है Lysosome, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो Lysosome मीन्स मीनिंग ही होता है डाइजेस्टिव बॉडी, ऐसा ऑर्गेनल जो दूसरे को डाइजेस्ट करता है।
अब भाई साहब डाइजेस्ट क्यों करता है, इसके अंदर ऐसा क्या होता है जो डाइजेस्ट करता है? तो इसके अंदर एक एंजाइम्स होता है जिसे बोला जाता है हाइड्रोलिटिक एंजाइम। क्या बोलते हैं उसे? Hydrolytic enzyme. तो इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? सुसाइड बैग कहा जाता है, ठीक है। तो इसका फंक्शन मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ये जो Lysosomes होता है वो ओरिजिनेट कहाँ से प्रोड्यूस होता है। तो सेल के अंदर एक गोल्जी अपरेटस नाम का एक ऑर्गेनल है, उसी के अंदर ये ओरिजिनेट होता है, ठीक है। एंड बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है कि मैमल्स क्या, अब मैमल्स क्या होते हैं, देखो फ्रेंड्स, मैमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो अपने बच्चों को, मतलब जिनमें मैमरी ग्लैंड्स होती हैं, जो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं, ठीक है। एंड उनके स्किन पर बाल भी आते हैं, तो इनको बोला जाता है मैमल्स। क्या बोलते हैं उसे? मैमल्स, ठीक है। तो आपको याद ये रखना है कि मैमल्स के ब्लड के अंदर जो आरबीसीज होती है, क्या होती है? आरबीसीज होती है, तो उनके अंदर लाइसोसोम एब्सेंट होते हैं। क्या होते हैं? उनके अंदर Lysosomes एब्सेंट होते हैं। और एक बात आपको बतानी है, देखो ब्लड जो होता है ना, तो ब्लड के आरबीसी के अंदर ओके न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है। क्या होता है? आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है। क्यों? क्योंकि आरबीसी का मेन काम होता है ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करना, ठीक है। तो इसके लिए मैक्सिमम जगह उसके अंदर चाहिए होती है, तो इसीलिए अगर उसके अंदर न्यूक्लियस ना हो तो वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन कैरी कर सकता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है जो आरबीसीज होते हैं उसके अंदर क्या प्रेजेंट नहीं होता? न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है, प्लस उसके अंदर क्या प्रेजेंट नहीं होता है? लाइसोसोम प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये जो Lysosomes होता है सेल के अंदर जो ऑर्गेनल होते हैं उसे डाइजेस्ट कैसे करता है। बेसिकली ये है हमारा एक Lysosomes, ओके, एंड इसके अंदर एक डाइजेस्टिव एंजाइम्स है, ठीक है। अब ये करता क्या है, अब दो टाइप से ये ऑर्गेनल्स को डाइजेस्ट कर सकता है। एक तो क्या करता है, वो जो लिक्विड है, हाइड्रोलाइटिक लिक्विड, जो भी एंजाइम्स है वो साइटोप्लाज्म में छोड़ सकता है एंड किसी ऑर्गेनल को डाइजेस्ट कर सकता है। एंड एक दूसरी प्रोसेस है उसे बोला जाता है फैगोसाइटोसिस। अब इसमें होता क्या है, सपोज ये है हमारा एक ऑर्गेनल्स या फूड पार्टिकल, तो ये क्या करता है, उसका जो आउटर लेयर होता है ओके Lysosomes का, उसके सराउंडिंग करता है एंड उसे अंदर कंज्यूम कर लेता है। एंड जैसे ये पार्टिकल अंदर आ जाता है हाइड्रोलाइटिक एंजाइम अपना काम शुरू कर देते हैं एंड उसे वो डाइजेस्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो आपको क्या याद रखना है, इसी को ही बोला जाता है सुसाइड बैग, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर इसके बारे में रिगार्डिंग कुछ भी डाउट हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर देना एंड मैं इसका नेक्स्ट वीडियो जल्दी लेके आऊँगा। So thank you for watching my video and अगर कंटेंट पसंद आया तो please like my video, share my video and subscribe my channel. Thank you.